जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel job vacancy updates के अंदर। और आज आपके लिए बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट अपडेट लेकर आया हूं जो कि बैंक की तरफ से निकल के आ चुकी है। HDFC bank की तरफ से लेटेस्ट रिक्रूटमेंट अपडेट आउट कर दी गई है, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन सी वैकेंसीज है, एक्सपीरियंस के लिए कौन सी है, फ्रेशर्स के लिए कौन सी है, वो मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगी कि बताऊंगा किसके लिए कौन सी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, वो मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा। सो वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक रिक्रूटमेंट अपडेट आपके मोबाइल में मिलते रहेंगे। और बाकी सारे अपडेट्स के लिए हमारी वेबसाइट जो कि triple W dot Chloe dot com है, आप देख ही पा रहे हैं पीछे। सिंपली गूगल पे क्लिक करेंगे, फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। वहाँ से सारे जॉब रिलेटेड अपडेट्स आप ले सकते हैं और चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ रिक्रूटमेंट अपडेट की ओर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कौन कौन ये डिपार्टमेंट जो है जिसकी तरफ से वैकेंसीज आउट हुई हैं। जैसे मैंने आपको बताया है, ये वैकेंसीज जो है डायरेक्टर जो है आउट करी गई हैं वो HDFC bank की तरफ से, किसी थर्ड पार्टी की तरफ से नहीं है। तो ये नोटिफिकेशन HDFC की तरफ से आउट किया गया है। इसके लिए कोई लास्ट डेट नहीं है, क्योंकि जब तक ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो लास्ट डेट कोई भी नहीं होगी। जब तक सारी पोस्ट फुलफिल नहीं हो जाती तब तक ये वैकेंसीज ओपन रहती हैं, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मेन चीज़ है आपकी वैकेंसीज कौन कौन सी आउट की गई हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर जो वैकेंसी है वो है RBB personal banker की, उसके बाद बिजनेस एनालिस्ट की है, सेल्स मैनेजर प्राइम मार्केट्स की है, क्रेडिट मैनेजर की है, मार्केटिंग सर्विस मैनेजर की है, उसके बाद टेलर ऑथराइजर की वैकेंसीज हैं जो कि आउट की गई हैं। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसके अंदर जो वैकेंसीज आउट हुई हैं वो है सिस्टम एनालिस्ट की है, कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की है, कलेक्शन मैनेजर एग्री की है, आरआरबी ब्रांच मैनेजर की वैकेंसीज जो है आउट की गई हैं। इसके अलावा और भी वैकेंसीज हैं। अगर मैं बात करूँ टेन थाउजेंड के अप्रॉक्स वैकेंसीज अभी लाइव है इनकी वेबसाइट्स पे, जो मैं आपको आगे दिखाऊंगा अभी। और ज़ीरो से लेके टेन ईयर तक के कैंडिडेट जो है इसके लिए जिनको एक्सपीरियंस है वो अप्लाई कर सकते हैं बैंकिंग लाइन का। इसके अंदर आप अप्लाई कर पाएंगे। बहुत सारी ऐसी वैकेंसी है जैसे बिजनेस एनालिस्ट की होगी या कस्टमर केयर सर्विस की होगी, जिसके लिए एक्सपीरियंस बहुत कम मांगा गया है या मांगा ही नहीं गया है, तो आप उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब अप्लाई कैसे करना है वो मैं आगे आपको बताता हूँ। उसके बाद अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो वो एज पर नॉर्म रहेगी, क्योंकि ये पर्टिकुलर नहीं लिखा हुआ है। वैकेंसीज बहुत सारी हैं। और सबसे मेन चीज़ है, अगर आपके अप्लाई करने के बाद आपको कोई कॉल आती है किसी भी कंपनी की तरफ से कि आपको फ़ी पे करनी है, तो आप साफ मना कर दीजिएगा, क्योंकि HDFC bank कभी भी किसी तरह की कोई फ़ी नहीं मांगता है किसी से भी अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके लिए अप्लाई करना ऑलरेडी स्टार्ट है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट लिंक्स अगर मैं बात करूं तो नीचे आपको दोनों मिल जाएंगे, ये आप देख पा रहे हैं। इसके अंदर आप क्लिक करेंगे, इनकी वेबसाइट पे आप डाइवर्ट कर दिए जाएंगे, वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। मैं अगर क्लिक करता हूँ इसके ऊपर तो हम इनकी वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे, जिसको आपको ओपन करना होगा। ये आप सारी वैकेंसीज देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, बहुत लेस एक्सपीरियंस मांगा गया है, one to two year, right. और कई ऐसी वैकेंसी जिनके अंदर मांगा ही नहीं गया है, तो उसके लिए आप इसको स्क्रॉल कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया है, आप हल्का सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, देखिए अलग और भी वैकेंसीज आ गई हैं। मार्केटिंग सर्विस मैनेजर की हैं, ज़ीरो टू थर्टी हैं। उसके बाद और भी नीचे जाएंगे तो वैकेंसीज बहुत सारी आती जाएंगी। और अगर एक पेज ख़त्म हो जाता है तो नेक्स्ट पेज पे भी आप जा सकते हैं। देखिए मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, ये अभी मेरे पास यहाँ पे अगर मैं पाँच पे क्लिक करता हूँ तो और भी नीचे पेज जो है वो निकल के आ रहे हैं। देखिए आप, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बीस से तीस वैकेंसीज एक पेज के अंदर हैं। तो लेट सपोज मैंने किसी एक जो है नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई करना है, हम कोई भी आप कस्टमर की एग्जीक्यूटिव का देख लेते हैं। इस पर मैं क्लिक करता हूँ, उस पर लोकेशन आपको लिखी होगी कहाँ पे ये वैकेंसीज जो है आउट की गई हैं। तो आप अपनी लोकेशन के लिए भी चेक कर लीजिएगा, अलग अलग लोकेशन के लिए वैकेंसीज जो है वो आउट की हैं। देखिए हरियाणा के लिए हैं, आसाम के लिए हैं, और भी राइट साइड पे आपको मिल जाएंगी जो ऑनलाइन सिमिलर जॉब में आती है, राइट। तो आपको क्या करना है, सिर्फ इस पर क्लिक करना होगा जो कि अप्लाई वाला है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये मेरे को बोलेगा कि सबसे पहले भैया रजिस्टर्ड करो। तो इसके लिए सबसे पहले न्यू यूज़र पर क्लिक करके या sign up with your resume, resume के थ्रू भी साइन अप कर सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे न्यू यूज़र पे क्लिक करना होगा। तो मैं न्यू यूज़र पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास सबसे पहले तो एक रिज्यूम मांग रहा है, रिव्यू प्रोफाइल आपकी आ जाएगी और लास्ट में कंप्लीट होगा और अपने सारे डिटेल्स भर के आप सबमिट कर देंगे और अपना मोबाइल नंबर जो एक्टिव है और ईमेल आईडी जो एक्टिव है वही फिल करिएगा। आपको एचआर की तरफ से कॉन्टैक्ट किया जा सकता है। तो ये HDFC bank की वैकेंसीज हैं और डायरेक्ट मैंने आपको उनकी वेबसाइट पे बताया, कोई थर्ड पार्टी नहीं है, कोई एप्लीकेशन नहीं लिखी हुई है, तो पे तो बिल्कुल नहीं करना, राइट। तो पे करने का सवाल ही पैदा नहीं होता क्योंकि लिखा नहीं हुआ है। तो कोई कॉल आए तो मना कर दीजिएगा, वैकेंसीज चेक करके अप्लाई ज़रूर से करिएगा। मैं ये नहीं कहूँगा टेंथ वालों के लिए वैकेंसी है, एट्थ वालों के लिए, क्योंकि अगर आप यूट्यूब पर जाओ तो बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो आपको टेंथ और एट्थ करके भर्ती करवा रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं होता भाई। टेंथ के लिए बैंकिंग लाइन में ऐसे नहीं होती on roll vacancies. Graduation minimum है आपकी, ट्वेल्थ फिर भी रख लेते हैं रिसेप्शन के लिए, लेकिन ग्रेजुएशन मस्ट है। अंडर ग्रेजुएशन कर सकते हैं अप्लाई, जो कर रहे हैं अभी वो भी कर सकते हैं, लेकिन वो भी कुछ एक वैकेंसीज के लिए होती है। चेक करके अप्लाई करिएगा। बाकी कोई दिक्कत आए तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में है। अब मैं आपको मिलूंगा नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद जी।